नमस्ते मित्रों, मुरादाबाद के एक छोटे से कस्बे कांठ के कारोबारी इदरीस 11 जनवरी 2018 को अचानक गायब हो जाते हैं। दरअसल इदरीस की काठ में ही कपड़ों की सिलाई की एक फैक्ट्री है। कारोबार इतना बड़ा था कि आसपास के जिलों में भी माल थोक में सप्लाई होता था। इसी सिलसिले में 11 जनवरी को वह प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के कारोबारियों से पेमेंट लेने के लिए घर से निकले थे। और हाँ, जब भी वह इस तरह से पेमेंट लेने जाते थे तो घर वालों के संपर्क में रहते थे। घर पर वह अक्सर फोन करते रहते थे। लेकिन आज इदरीस को घर से निकले पूरे दो दिन बीत चुके थे। इदरीस की पत्नी कनीजा लगातार संपर्क करने की कोशिश कर रही थी, मगर उसका फोन स्विच ऑफ आ रहा था। कनीजा बहुत परेशान हो जाती है। इदरीस की फैक्ट्री के रिकॉर्ड में उन सभी कारोबारियों के नाम, पते व फोन नंबर दर्ज थे जिनके यहाँ इदरीस अक्सर माल पहुंचाया करता था। चूंकि इदरीस प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के लिए निकला था, इसलिए इदरीस के बड़े बेटे शहनाज ने प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के कारोबारियों को फोन करके अपने पिता के बारे में पूछा। कारोबारियों ने शहनाज को बताया कि इदरीस उनके पास आए तो थे, लेकिन वह 11 जनवरी को ही पेमेंट लेकर चले गए थे। पता चला कि दोनों कारोबारियों से इदरीस ने कुल मिलाकर पांच लाख रुपए लिए थे। यह खबर मिलते ही परिवार वालों की परेशानियां अब और बढ़ जाती हैं। शहनाज ने सभी जान पहचान वाले लोगों को फोन करके अपने पिता के बारे में पूछा, लेकिन उनके विषय में कोई जानकारी नहीं मिल पा रही थी। तभी कनीजा शहनाज के साथ मिलकर प्रतापगढ़ पहुंच गई। वहां के एसपी से मुलाकात कर उन्होंने पति के गायब होने की बात बताई। एसपी साहब ने इदरीस का फोन तुरंत ही सर्वेलांस पे लगवा दिया। इससे उसकी लास्ट लोकेशन अमरोहा जिले के गांव रायपुर कला में पाई गई। यह गांव अमरोहा देहात थाना क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसके बाद प्रतापगढ़ पुलिस ने उन्हें अमरोहा देहात थाने में जाने की सलाह दी। उसके बाद शहजाद और कनीजा थाना अमरोहा देहात पहुंचे। उन्होंने इदरीस के गुम होने की जानकारी थाना प्रभारी को दी। थाना प्रभारी ने शहनाज की तरफ से उसके पिता की गुमशुदगी दर्ज कर ली। इसके बाद पुलिस उनसे पूछती है कि तुम्हें किसी पर शक तो नहीं है, यदि हो तो बताओ। तो शहनाज ने शक जताया कि उसके घर के सामने रहने वाली फरीदा और उसके पति आरिफ ने ही हो न हो उसके पिता को कहीं गायब किया है। क्योंकि मामला एक कारोबारी के गायब होने का था, इसलिए थाना प्रभारी ने तुरंत यह सूचना एसपी साहब को दी। एसपी साहब ने सीओ के नेतृत्व में एक जांच टीम गठित की। इसके बाद पुलिस की कार्रवाई शुरू हो गई। पुलिस ने सबसे पहले इदरीस के मोबाइल फोन की कॉल डिटेल निकाली तो पता चला कि इदरीस के घर के सामने रहने वाली फरीदा ने तेरह जनवरी को इदरीस के मोबाइल पर कई बार कॉल की थी।
शहनाज ने भी फरीदा और उसके पति पर शक जताया था, इसलिए पुलिस को भी फरीदा पर शक हो गया। पुलिस बिना देरी किए फरीदा और उसके पति आरिफ को उठा लेती है और जब सख्ती से पुलिस उनसे पूछताछ करती है तो फरीदा और उसका पति शहनाज इदरीस की हत्या की और उसके बाद सबको ठिकाने लगाने की बात कबूल कर लेता है। इसके बाद उन्हीं की निशानदेही पर सबको एक बाग से बरामद किया जाता है, जहां उन्होंने उसे दफन किया था। इसके बाद पुलिस सबको अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। इसके बाद फरीदा और आरिफ से हत्या के कारण के विषय में जब गहन पूछताछ की गई, इसके बाद पता चला कि यह पूरा घटनाक्रम एक अवैध संबंध के चलते हुए हुआ। दरअसल इदरीस की काठ में ही कपड़ों की सिलाई की एक फैक्ट्री थी और उसी फैक्ट्री में फरीदा नाम की एक महिला भी सिलाई करती थी। वह इदरीस के घर के ठीक सामने रहती थी। उसका पति साइकिल रिपेयरिंग का काम करता था। अन्य कारीगरों के मुकाबले इदरीस फातिमा का बहुत ख्याल रखता था। इतना ही नहीं, वह अन्य कारीगरों से ज्यादा उसे पगार भी देता था। इस मेहरबानी की वजह यह थी कि इदरीस फरीदा को चाहने लगा था और ऐसे ही आगे चलकर उसके फरीदा से प्रेम संबंध बन गए। करीब डेढ़ साल से दोनों के नाजायज संबंध चल रहे थे। इसी दौरान फरीदा एक और बेटे को जन्म देती है। इदरीस फरीदा के छोटे बेटे को अपना बेटा बताता था। इदरीस फरीदा को बहुत चाहता था। वह चाहता था कि फरीदा जिंदगी भर उसके साथ रहे, इसलिए वह फरीदा पर निकाह करने का दबाव बना रहा था। उधर इदरीस और फरीदा के प्रेम संबंधों की जानकारी पूरे मोहल्ले को थी। फरीदा के पति आरिफ ने भी फरीदा को बहुत समझाया कि उसकी वजह से परिवार की बदनामी हो रही है, वह इदरीस से मिलना बंद कर दे। उधर इदरीस के पिता बाबू ने भी इदरीस को खूब समझाया कि वह क्यों अपनी घर गृहस्थी को बर्बाद करने पर तुला है, लेकिन इदरीस फरीदा के प्रेम जाल में ऐसा फंस चुका था कि उसे छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं था। उसके दिमाग में बस एक ही बात चल रही थी कि फरीदा अपने पति को तलाक देकर मुझसे निकाह कर ले, और वह उसी के लिए फरीदा पर दबाव बना रहा था। पर फरीदा ऐसा करने से लगातार मना कर रही थी। वह कह रही थी, जैसा चल रहा है वैसा ही चलने दो। एक दिन घटना के पंद्रह दिन पहले रात में फरीदा के पास इदरीस का फोन आया तो फोन की घंटी बजने से आरिफ की नींद खुल गई। फरीदा लिहाफ के अंदर ही इदरीस से बातें करने लगी। वह इदरीस से जो बात कर रही थी वह आरिफ भी सुन रहा था। इदरीस उससे कह रहा था कि वह अपने पति आरिफ को ठिकाने लगवा दे, इस काम में वह उसकी पूरी मदद करेगा।
इसके बाद हम दोनों निकाह कर लेंगे। अपनी हत्या की बात सुनकर आरिफ के होश उड़ गए, लेकिन उस वक्त आरिफ ने फरीदा से कुछ नहीं कहा। इसके बाद आरिफ ने फरीदा को विश्वास में लिया और घर गृहस्थी का वास्ता देकर कहा, फरीदा, इदरीस बहुत गिरा हुआ आदमी है, बहुत घटिया आदमी है। वह तुम्हें बहकाकर मेरी हत्या करवाना चाहता है और उसके बाद वह तुम्हारी भी हत्या कर सकता है, बाकी तुम्हारी मर्जी। इसके बाद फरीदा अपने बच्चे की कसम खाते हुए कहती है कि मैं इसी घर में तुम्हारे साथ ही रहूंगी। इसके बाद आरिफ ने तय कर लिया कि वह इदरीस को सबक सिखाएगा जरूर, और इस काम में उसने फरीदा को भी शामिल कर लिया। फरीदा ने पति को यह भी बता दिया कि इदरीस पार्टियों से पेमेंट लेने के लिए प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर गया हुआ है। इस पर आरिफ ने उससे कहा कि किसी बहाने से उसे बुला लो, बाकी का काम मैं खुद कर लूंगा। इसके बाद आरिफ अपने इस षड्यंत्र में अपने साले फरियाद को भी शामिल कर लेता है। उधर प्रतापगढ़ और सुल्तानपुर के कारोबारियों से करीब पांच लाख रुपए लेकर इदरीस तेरह जनवरी को कांठ लौट रहा था। सफर में उसने अपना फोन साइलेंट मोड पर लगा लिया था। फरीदा ने इदरीस से बात करने के लिए इतने फोन किए पर इदरीस को पता ही नहीं चला। इसके बावजूद फरीदा उसे लगातार फोन करती रही। काठ पहुंचने पर इदरीस ने जैसे ही अपना फोन देखा तो फरीदा की इतनी मिस कॉल देखकर वह घबरा गया। उसे लगा कि पता नहीं क्या बात है जो इतनी बार फोन मिलाया है। इसके बाद वो फरीदा पर फोन मिलाता है और पूछता है, बताओ क्या बात है, इतनी बार फोन क्यों किया? फरीदा कहती है, मैंने तय कर लिया है कि अब मैं आरिफ को तलाक देकर तुमसे ही निकाह करूंगी। इसी के बारे में तुमसे बात करना चाह रही थी। मैं चाहती हूं कि तुम अभी काठ बस अड्डे पर आ जाओ, वहीं पर हम बात कर लेंगे। प्रेमिका के मुंह से अपने मन की बात सुनकर इदरीस खुश हो गया और उसने कहा, फरीदा, मैं कुछ ही देर में वहां पहुंच रहा हूं, तुम भी जल्दी पहुंच जाओ। इदरीस थोड़ी देर में बस अड्डे पर पहुंच गया। फरीदा अपने पति के साथ वहां पहले से ही मौजूद थी। बातचीत के बाद फरीदा ने कहा, यहीं पास में ही एक गांव में मेरे भाई के यहाँ खाने का इंतजाम है, वहां चलते हैं, वहीं बातचीत हो जाएंगी। इदरीस खाने और पीने दोनों का ही शौकीन था। उस समय भी वह शराब पिए हुए था, इसलिए फरीदा के साथ गांव जाने के लिए तैयार हो गया। जब वह वहां पहुंच गया तो फरीदा के भाई फरियाद ने इदरीस का जोरदार स्वागत किया। कुछ देर बातचीत करने के बाद फरियाद ने उससे खाना खाने के लिए कहा तो इदरीस ने शराब पीने की इच्छा जताई। इस पर फरियाद ने कहा कि काठ बस अड्डे पर ठेका है, वहीं पर पी लेंगे। इसके बाद शराब की बोतलें और पकौड़े लेकर तीनों मोटरसाइकिल से एक आम के बाग में पहुंच गए। बाग में बैठकर तीनों ने शराब पी। योजना के अनुसार आरिफ व फरियाद ने कम पी और इदरीस को कुछ ज्यादा ही पिला दी। इदरीस जब ज्यादा नशे में हो गया तो आरिफ इदरीस से बोला, देखो इदरीस भाई, तुम पैसे वाले हो, मैं छोटा सा एक साइकिल का मैकेनिक हूँ, मेरी तुम्हारी कोई बराबरी नहीं है। तुम यह बताओ कि मेरा घर क्यों बर्बाद कर रहे हो? तुम्हारी वजह से मैं पहले ही मोहल्ले में बदनाम हूँ, अब तो पीछा छोड़ दो। इसके बाद इदरीस बोला, देखो आरिफ, तुम एक बात ध्यान से सुन लो, मैं फरीदा से बहुत प्यार करता हूँ, अब फरीदा मेरी है, उसे मुझसे कोई जुदा नहीं कर सकता। तुम्हें यह भी बताई देता हूँ कि उसका जो पांच महीने का बच्चा है वह भी मेरा है। आरिफ भी नशे में था। यह सुनते ही उसका और फरियाद का भी खून खौल उठा। दोनों ने उससे कहा कि लगता है तू ऐसे नहीं मानेगा। इसके बाद दोनों ने इदरीस के गले में पड़े मफलर से उसका गला घोट दिया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। इदरीस की हत्या करने के बाद उन्होंने उसकी लाश मोटरसाइकिल से खींचकर बाग के बीचों बीच ले जाकर डाल दी। तलाशी लेने पर इदरीस की जेब से पांच लाख रुपए और एक मोबाइल फोन मिला। उसके बाद फरियाद घर से फावड़ा लेकर आया। आरिफ और फरियाद ने करीब पांच फुट गहरा गड्ढा खोदकर इदरीस की लाश को वहीं दफन कर दिया और इसके बाद वो घर वापस आ गए। इदरीस की जेब से मिले पैसे दोनों ने आपस में बांट लिए। पुलिस ने फरीदा, उसके पति आरिफ के बाद फरियाद को भी गिरफ्तार कर लिया। उनकी निशानदेही पर पुलिस ने सत्तर हजार रुपए, इदरीस का मोबाइल फोन और फावड़ा भी बरामद कर लिया। पुलिस ने तीनों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया, जहां से उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। अब आप समझ सकते हैं कि अवैध संबंधों का खेल कितना खतरनाक हो सकता है, कितना घातक हो सकता है, इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। इसलिए हमारा इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य केवल इतना है जिससे आप सतर्क और सुरक्षित रह सकें। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी ऐसी ही वीडियो आप तक निर्बाध रूप से पहुंचती रहें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका हृदय तल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।